और मेरे पीछे आप देख पा रहे होंगे Savitri Thakur आपको नजर आ रही होंगी। संघर्ष भरे रास्ते से कल आपने उन्हें संघर्ष भरे रास्ते से चलते हुए कल आपने उन्हें शपथ लेते हुए भी देखा होगा। तकरीबन 45 साल की Savitri Thakur और उनके संघर्ष को अगर आप देखें, धार से वो चुनी गई हैं, ये तस्वीरें भी आप देख रहे हैं। कल उन्होंने शपथ ग्रहण भी की है और उनसे हम चर्चा करने की कोशिश भी कर रहे हैं। ना सिर्फ संघर्ष बल्कि क्या उनकी प्रियोरिटीज़ हैं। आज भी जिस इलाके से वो आती हैं, धार जैसे इलाके से वो आती हैं और, और जिस जगह से वो आती हैं वो वैसे ही जगह चुनौतियों भरी है। ख़ास बात उनके बारे में जो आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित करेगी वो ये कि किसी तरह का कोई राजनीतिक बैकग्राउंड नहीं है। उनके जो पिता थे वो वन विभाग में थे, उसके बाद उनकी शादी हुई और पति जो थे, पति जो हैं वो एक सामान्य से किसान, लेकिन उन्हें कुछ करना था, समाज के लिए कुछ करना था, ख़ासतौर पर जो पिछड़ा तबका है, आदिवासी तबका है, उनके लिए कुछ करना था। और यही वजह है कि उनके संघर्ष के रास्ते का जिक्र मैंने वहां से किया। अब जो वो नजर आती हैं वो इस वक्त हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। Savitri Thakur जी, बहुत बहुत स्वागत, बहुत सारी शुभकामनाएं। और सबसे पहले कि बड़ी प्रेरणा है आपको, अगर पूरा देखा जाए, सुना जाए, पढ़ा जाए, बहुत सारे लोगों के लिए आप प्रेरणा हैं। तो सबसे पहले तो ये बताएं कि क्या प्रियोरिटी है, आ, आ, क्या चुनौतियां आपके सामने अब, अब तो जिम्मेदारी भी आपके पास बड़ी है। जी
देखें, चुनौतियां तो मेरे को बचपन से ही रही है, बहुत सारी चुनौतियों से मैं गुजर चुकी हूँ।
<laughs> जी।
और अब, अब है तो अब हम माननीय मोदी जी की सरकार में तीसरी बार माननीय मोदी जी, नरेंद्र मोदी जी ने शपथ ली है, उनकी टीम में हम लोग हैं। तो हम लोग जो हमारा मैनिफेस्टो है उस पर हम देश में क्या अच्छा हो सकता है, हमारे क्षेत्र में क्या अच्छा हो सकता है, वह हम विकास का काम करना चाहते हैं और आगे करेंगे। जब माननीय मोदी जी ने जो प्रधानमंत्री आवास जो बोला है कि इतने हमको आवास और देना है 3 करोड़, तो वो हम पूरा विजन वो पूरा करके और हम उसको जहाँ तक योजनाओं का लाभ जो मोदी जी ने जो गारंटी दी है वह हम गारंटी के जो इतने बहुमत से Madhya Pradesh से जो जीते हैं लाखों से लोग, तो इसी वजह से जीते हैं कि जो मोदी जी ने और लाडली बहना और मोदी जी लखपति बहना सबका उनको आशीर्वाद रहा है और हमको भी रहा है। तो हम ज़्यादातर उन लोगों के लिए काम करेंगे। हमारा आदिवासी जिला है और आदिवासी जिले में बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
पहाड़ी क्षेत्र भी है, मालवा भी है, तो सब तरीके से स्वास्थ्य और शिक्षा के ऊपर।
हम्म। हम्म।
दूसरा हमारे क्षेत्र की रेल का सबसे बड़ा बहुत दिन से है, वो जब से 2014 से जब मैं पहली बार लोकसभा लड़के आई थी तब से मैं उस पर काम कर, कर रही हूँ और जब से गति से, नहीं तो पहले तो ऐसे ही पड़ा था।
हाँ। जी।
तो आज हम और अच्छे इस पे चल रहा है, वो जल्दी से जल्दी वहाँ रेल आ जाए।
जी।
दूसरा एक है कि हमारा आदिवासी जिला होने के कारण, बड़ा जिला होने के कारण एक केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय एक है और वहाँ पर खुल जाए, इतना हमारा प्रयास रहेगा ताकि आदिवासी बच्चों को शिक्षा अच्छी मिल सके।
जी। आ, ये आपने प्रियोरिटीज बताई। मैं एक बात जानना चाह रहा था, मैं थोड़ा सा पीछे जाना चाह रहा हूँ सावित्री जी। आ, कहीं मैं आपके बारे में पढ़ रहा था कि एनजीओ से आपकी शुरुआत हुई, मतलब ये तो तय है कि वो ललक, काम करने की ललक बहुत शुरुआत से आप में रही।
हम्म,
कहीं ये भी जिक्र मिलता है कि आप काफ़ी दूर पीसीओ वगैरह काली बावड़ी मेरा ख्याल है जाया करती थी, तो ब, ब, वो परिस्थितियां वो ज़्यादा चुनौतीपूर्ण है कि आज जब आप पूरी ताकत आपके पास है और अब आपको पूरी ताकत से उस वर्क के लिए काम करना है, क्या ज़्यादा चुनौतीपूर्ण है?
हाँ, हम्म। देखो, चुनौतीपूर्ण आदमी चुनौती होगा तभी तो वो संघर्ष करके आगे बढ़ेगा।
हाँ।
जब चुनौती नहीं होगी तो किस बात का, तो चुनौती होना भी जरूरी है और उसका समाधान करना भी जरूरी है,
ठीक जी। तो प्रियोरिटीज आपने गिनाई हैं, बहुत सारी प्राथमिकताएं आपने गिनाई हैं।
तो वो हम करेंगे।
जी जी हाँ, प्लीज कंटिन्यू मैम।
अब हाँ, प्रायोरिटी यही रहेगी हमारी।
हम्म। आ, एक बात और है धार के, मैं थोड़ा मुद्दों को, हाँ बोलिए मैडम, बोलिए, मैं सुन रहा हूं आपको, प्लीज।
और माननीय मोदी जी ने, माननीय मोदी जी ने जो उनका विजन है कि हमको सांसद बन के नहीं रहना है, हमको लोगों की सेवा करना है और किस तरीके से कि मंत्री बन जाए, बात नहीं करे कार्यकर्ताओं से, हम तो सबसे मिलके और ज्यादा से ज्यादा जानकारी कलेक्ट करके वो क्या अच्छा कर सकते क्षेत्र के लिए, वो करना है हमको।
हम्म हम्म। आ, एक बात और भी है, आ, जैसे हम प्रधानमंत्री जी के बारे में जानते हैं, जैसे जब चुनाव की कैंपेनिंग चल रही थी या हमने उनके बारे में सुना है, उनके काम करने का तरीका, आ, उन्होंने आ, मेरा ख्याल है आरबीआई की मीटिंग में भी ये कहा था कि मेरे पास तो सौ दिन का पूरा प्लान है, बहुत तेज रफ्तार काम करने की आदत, आ, तो ये कदमताल बिल्कुल बरकरार रहेगा इस बार भी।
बिल्कुल बरकरार रहेगा। हम लोग सब काम करें, सब अनुभवी लोग हैं।
हम्म।
कहीं ना कहीं हम, मैं इतने साल मैंने राजनीति के हो गए और पहले मैंने नौ दस साल समाज सेवा की है, तो हमको सब पता है और हम लोग उस विजन में सफल होंगे।
जी, विजन में सफल होंगे। आपका लंबा जो तजुर्बा है वो जिला पंचायत का भी है और धार में एक बहुत बड़ा मसला है पलायन का। आपने हालांकि शुरुआत में ये बात कही कि आपको अब कोर एरियाज में काम करना है, पर पलायन अभी भी बड़ा मुद्दा है धार के लिहाज से। मैडम।
देखो, हमारे पीतमपुर ऐसा बड़ा औद्योगिक क्षेत्र है और हमारे प्रधानमंत्री जी ने Madhya Pradesh में मेगा फूड पार्क वर्क खोला है, उसके माध्यम से हम रोजगार दे रहे हैं।
हम्म।
दूसरा, मैंने जैतापुर में एक एरिया जो चुना है उसमें भी हम महिलाओं को वहाँ रोजगार दे रहे हैं।
हम्म।
तो ऐसा मेरे को नहीं लगता है कि हमारे यहाँ पलायन इसलिए होता है कि हमारे यहाँ का वर्ग जो है आदिवासी, वो खेती करता है और खेती करने के लिए गुजरात जाते हैं।
हम्म। हाँ। आ, एक बात आपने जो याद दिलाई है, अभी भी कई इलाके ऐसे हैं, धार का इलाका हो गया, झाबुआ का इलाका हो गया, आ, हेल्थ सिस्टम की बात अगर कर ली जाए, ज़्यादा डिपेंडेंसी गुजरात में ही है। मैं उसकी वजह भी आपको बताऊं कि मैं रेल पे रेल मैं राजनीतिक सफ़र पर निकला हुआ था, उस उन इलाकों में भी पूरा ट्रेन से मैंने विजिट किया। ज़्यादातर लोगों की डिपेंडेंसी गुजरात में है हेल्थ फैसिलिटीज़ को लेकर। मैम,
आ, गुजरात में लोग सस्ता वहाँ इलाज होता है तो गुजरात हमारे इधर के लोग जाते हैं, पर बहुत सारी चीजें हमारे यहाँ करी है जो Madhya Pradesh गवर्नमेंट के सौ बेड के अस्पताल खुले हैं, जहाँ पर ऐसी सुविधाएं नहीं है, अगर वहाँ नहीं होगी वहाँ हम इस बार करवा देंगे।
इस बार करवा देंगे। एक बात और जो प्रधानमंत्री जी का भी ड्रीम प्रोजेक्ट है और इसे लेकर आपने काम भी किया है, निसंदेह काम किया है। मतलब कई बार तो ये होता है कि हम सिर्फ डायलॉग दे दें, नारा लगा दें, लड़की हूं लड़ सकती हूं, पर वो हमारे काम में भी नजर आना चाहिए। ये बहुत अच्छी बात कि आपके जो टिकट वितरण हुआ उसमें भी महिलाओं को मौका मिला। क्या अभी भी राजनीति महिलाओं के लिए चुनौतीपूर्ण है, आपको लगता है?
देखो, मैं नहीं मानती हूँ। मैं तो शुरू से जैसे मैं जब आदिवासी एक महिला हूँ और भारतीय जनता पार्टी ने मेरे को जब सामान्य सीट पे आदिवासी महिला को मौका दिया है, तो भारतीय जनता पार्टी ने जब जब महिलाओं का, और आज हमारे यहाँ Madhya Pradesh में 50 परसेंट का आरक्षण दिया है, बहुत सारी सरपंच और नगर पंचायत अध्यक्ष हमारे यहाँ महिलाएं काम करती थी, पहले ऐसा होता नहीं था, पर आज तो होके महिलाएं हमारे यहाँ से बहुत सारी महिलाएं टिकट मांग रही थी, पर क्या है कि एक को ही मिलता है, अब सौ को तो नहीं मिलता है।
हम्म।
तो हमारे माननीय मोदी जी का नारी वंदन बिल पास करके उन्होंने ये साबित कर दिया कि वो महिलाओं को ज्यादा प्राथमिकता देते हैं।
जी, लेकिन महिलाओं के क्षेत्र में आपको लगता है कि Madhya Pradesh, या अब तो चूंकि आपके पास पूरे देश की जिम्मेदारी भी रहेगी, Madhya Pradesh Chhattisgarh के लिहाज से देखा जाए महिलाओं को लेकर और ज्यादा काम किए जाने की जरूरत है? ये ठीक है कि हम उन्हें रिजर्वेशन दे रहे हैं, कह रहे हैं कि आप राजनीति में आओ, लेकिन इसके अलावा भी आपको लगता है महिलाओं को लेकर?
नहीं, महिलाओं को लेके हमारे यहाँ तो ये पहले वन विभाग में नौकरी नहीं देते थे महिलाओं को, आज वन विभाग में भी 33% का हमारे Madhya Pradesh में आरक्षण दिया है और महिलाओं को, कई महिलाओं को नौकरी पुलिस विभाग में मिली है।
हम्म
तो हम शुरू से महिलाओं के प्रति हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूरी नारी शक्ति के लिए आगे बढ़ाने के, सशक्तिकरण के लिए आगे आई है सरकार।
जी आ, एक बात और है, Madhya Pradesh का जब भी जिक्र होता है मैम, आ, और ये लगातार पिछले घटनाक्रम Madhya Pradesh से जुड़े रहे हैं, और एनसीआरबी के आंकड़े ये कहते हैं कि एससी एसटी को लेकर जो अपराध हैं वो सबसे ज़्यादा Madhya Pradesh में हैं। इसकी वजह आपको क्या लगती है? लोग थानों में ज़्यादा पहुंचने लगे हैं या वाकई स्थितियां ज़मीन पर बदलने की ज़रूरत है मैम?
देखो, ये कभी-कभी क्या होता है, जिस हिसाब से हमारे यहाँ, देखो हमारे यहाँ तो गर्भवती महिलाओं को भी सुविधा दे रखी है।
हम्म
हमारे यहाँ आज सौ नंबर डायल करो तुरंत गाड़ी आ जाती है।
हम्म
हमारे यहाँ अपराध नहीं है। क्या है, घरेलू जो झगड़े होते हैं उससे वो आंकड़े उसी में गिने जाते हैं।
हम्म
तो कभी-कभी क्या घरेलू झगड़े भी उसमें लिए गए हैं, तो इस कारण से बाकी ऐसा हमारे Madhya Pradesh में नहीं है।
जी
आज हमारे यहाँ एक लड़की के साथ बलात्कार हुआ था, उसको फांसी की सजा दी गई है। तो हमारे यहाँ कहीं बकसते नहीं है ऐसे लोगों के साथ, कोई सिर्फ सीधी सजा होती है।
जी हाँ, ये सही है कि वो बिल लेकर आया गया बाकायदा, तब शिवराज सिंह चौहान साहब सीएम हुआ करते थे, बड़ा उनका सम्मान वगैरह भी हुआ था, पर उसका ट्रैक रिकॉर्ड भी बहुत बेहतर नजर नहीं आता। अब धार का ही आपने जिक्र किया, धार के मांडू में आज ही एक गैंगरेप का मामला सामने आया है, तो ये ये आंकड़े परेशान करने वाले तो हैं मैम।
नहीं देखो, कभी-कभी क्या है, कुछ चीजें ऐसी होती है जो नहीं होते हुए हो जाती है, उसका सरकार भी नहीं कुछ कर सकती, हम भी नहीं। आप कहीं जगह हमने देखा ही नहीं हो, किसी जगह जंगल हो, वहां पर भी जब इतना दे रखा है, हमने नंबर सही दे रखा है कि भाई आप तो डायल करो नंबर, तुरंत गाड़ी आ जाएगी।
जी।
तो कभी-कभी क्या है कि हो सकता वो ये करने की भी कोशिश करते हैं कि ठीक है बदनाम हो जाए सरकार, किसी मिल उनका खुद का भी कुछ मिला जुला होता है, तो इससे भी सरकार को कि वो कहीं आ जाए तो सरकार तुरंत उनको दबोच लेती और ऐसा काम हुआ है।
जी।
तो आजकल ये भी बहुत सारी चीजें हैं। बाकी हमारे यहाँ तो जैसा कुछ किसी ने प्रकरण अगर दर्ज करा है और वो सही पाया गया तो उसको सीधी फांसी होती है।
हम्म ठीक। आ, एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है, मुझे उसका भी याद आया कि ये इस तरह से कहा भी गया, राजनीति के जानकारों ने कहा कि धार भोजशाला के का जो मामला निकल कर आया उसने आपकी बहुत मदद की, क्या आपको भी ये लगता है? एक दूसरा, धार भोजशाला में आगे आप तस्वीर देख क्या देखती हैं? वो मैं सवाल इसलिए भी पूछ रहा हूं कि मैं अभी देख रहा था आपने एक बाकायदा जो आपने एक गमछा ले रखा है, उसमें एक तरफ श्री राम नजर आ रहे हैं। तो मैं धार भोजशाला की आगे की तस्वीर आपसे समझना चाह रहा हूं। जी
देखो, राजा भोज की नगरी और वो बच्चों का एक स्कूल था, मन बुद्धि बच्चों का सरस्वती का एक मंदिर था।
हाँ,
और वो मूर्ति जब उस समय वहां से जब अंग्रेज आए थे वो ले गए थे और वहां से वो केस पूरा फाइनल हो गया है।
हम्म,
अब हमने यहाँ पर आर्कियोलॉजी टीम गई है केंद्र सरकार की और उसने सर्वे किया है और जो वहाँ सर्वे में जो पाया गया और कोर्ट में वो साबित होगा और कोर्ट उसको डिसीजन देगा और वो होगा, कोर्ट के ऊपर है अब।
हाँ, जी जी, ठीक ठीक ठीक। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए और बहुत अच्छी चर्चा करने के लिए। ढेर सारी शुभकामनाएं एक बार फिर आपके लिए और आपका संघर्ष एक बार मैं फिर आपको कहूंगा, जो भी इनके संघर्ष को दिखेगा वो निश्चित तौर पर प्रेरित होगा। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। Savitri Thakur हमारे साथ जुड़ी हुई थी।